नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। हमने अपनी पिछली कक्षा में अंग, अह और चंद्र बिंदु की मात्रा का अभ्यास किया था। सो आज की कक्षा में हम करने जा रहे हैं री की मात्रा, रेफ और पदेन की मात्रा का प्रयोग। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि हम इसका प्रयोग कैसे करते हैं। पहले मैं आप सबको बताती हूँ कि री की मात्रा कहाँ पर और कैसे लगती है। ये है हमारा री, राइट। जो इसकी मात्रा है ये लगती है इसके पैर में, इसको हम बोलते हैं री, जैसे वृक्ष। अब ये क्या है? व री क्ष, वृक्ष, राइट। और उसके बाद है रेफ। रेफ और पदेन दोनों जो हैं वो हमें र की साउंड देते हैं। रेफ, रेफ कहाँ लगता है? इस तरह से, जो कि हमें किसकी आवाज़ देता है? रेफ, यानी कि यानी कि र की, जैसे धर्म। अब ये है धर्म बोला हमने, तो आप देखिए बोला ये कहाँ जाएगा? म से पहले और लगेगा कहाँ? म के ऊपर, राइट। और दूसरी मात्रा है पदेन। पदेन जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, ये कहाँ लगती है? पदेन मीन्स पैर पे। ये दो तरह से लगती है, एक तो होती है इस तरह से, राइट, और दूसरी है इस तरह से। ये दो तरह से प्रयोग में लाई जा सकती है। जैसे, और ये कैसे बोलती है? र की साउंड देती है, ग्रह, क्रम, प्रेम। अब ये क्या है? प, प के पैर में ये है र, तो ये किसकी आवाज देती है? प्र, प्र, प्र ए म, प्रेम। और एक तो हम इस तरह से लगाते हैं, दूसरी है इस तरह से। ये भी है हमारी र की साउंड है, ये भी पैर में लगती है। ये कैसे होती है? जैसे कि ट्रक, ट्रक। सो ये दोनों मात्राएं पदेन में आती हैं, एक इस तरह से लगती है और ये एक इस तरह से लगती है, और दोनों की आवाज़ किस कैसी आती है? र की। चलिए आइए अब हम इसका अभ्यास और पुस्तक पठन करते हैं।
यह है री की मात्रा, रेफ और पदेन, यानी कि पदेन भी र। ये है हमारी पहले री की मात्रा जो उसके इस तरह से पैर में लगती है। इसको अब हम कैसे पढ़ेंगे, आइए पढ़ें। व रि क्ष वृक्ष, क रि प आ कृपा, म रि ग मृग, न रि प नृप, त रि अण तृण, घ रि त घृत, अ म ऋ त अमृत, क रि कृ प अण कृपण, क ऋ श क कृषक, प ऋ थ क पृथक, क ऋ प आण कृपाण, क ऋ प आ ल उ कृपालु। सो ये थी हमारी री की मात्रा। अब हम पढ़ने जा रहे हैं रेफ, जो कि हमें र की साउंड देता है। अब ये है हमारा धर्म, करम, शर्म। अब आप देखिए, मैं जब भी पढ़ रही हूँ तो जो भी मैं र की साउंड है, जिस व्यंजन के ऊपर ये लगी हुई है, उससे ये पहले बोला जाता है र। दर्प, गर्व, सर्व, पर्यटक, नर्तक। अब नर्तक में जो र है वो त से पहले बोला जाता है और लगता कहाँ पर है? त के ऊपर, नर्तक। गजन, आकर्षक, आशीर्वाद, पर्वत। सो ये थी हमारी रेफ की मात्रा। और अब है हमारी पदेन। पदेन मैंने आपको दो तरह से बताया, एक तो इस तरह से और एक इस तरह से, यानी कि हमारी दोनों ये मात्राएं कहाँ लगती हैं? पदेन मीन्स पैर पर। अब ये है ग, अब ये पदेन है तो इसको हम क्या बोलेंगे? ग्रह, ग्रह। क र य क्र, क्र म क्रम, प्र ए म प्रेम, प्र ज आ प्रजा, भ्र म भ्रम, प्रभाव प्रभाव, प्रताप प्रताप, प्रकाश प्रकाश, drama drama, tractor tractor, राष्ट्र राष्ट्र। सो ये थी हमारी पदेन। अब हमने इसमें क्या क्या पढ़ा? री, रेफ और पदेन की मात्रा।
सो, आज की कक्षा के लिए केवल इतना ही। अगली कक्षा में हम इसी का अभ्यास करेंगे। तो आप सब मेरे साथ बनिए रहिए मोनिका's फाउंडेशन क्लासेस के साथ, और आप मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी जो कक्षाएं हैं वो कैसी लग रही हैं। अगर आपको मज़ा आ रहा है मेरी कक्षाओं में तो इसको प्लीज़ कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं अपनी अगली कक्षा में। Till then, goodbye and have a nice day.